मेरा कहना है कि अभी युवा वर्ग दोनों दलों से, दोनों गठबंधन से संतुष्ट नहीं है। भारतीय जनता पार्टी को तो और मजबूत होने का चांस अति सवाल था कि 400 पार और वो 240 में आकर अटक गई। शिक्षित लोग तो अपना कैलकुलेट करते हैं, अपनी बात सोचते हैं, अपने ढंग से सोचते हैं, इसलिए जितना समाज मूर्ख रहेगा उतना अच्छा है। प्रशांत किशोर जी अपने अस्तित्व को खड़ा करने का प्रयास कर रहे हैं। राजनीति उन्होंने किया, किसी दल को पहले प्रोफेशनल रूप से वे पैसा लेते थे और किसी दल के लिए काम करते थे।
अच्छा। अच्छा।
पनोरमा ग्रुप, जो सोचता है वो करता है। आपके अपने सपनों का आशियाना।
Bharatlive देख रहे हैं आप। लोकसभा चुनाव के बाद अब विधानसभा चुनाव की उपगिनती चालू हो चुकी है। वहीं दोनों तमाम दलों के जो नेता हैं अपने अपने जम जोर शोर से पूरी तैयारी में लगे हैं। अब इसी क्रम में हमारे साथ आम जनता पार्टी राष्ट्रीय के अध्यक्ष विद्यापति चन्द्रवंशी मौजूद हैं। अब इनसे पूछते हैं कि क्या कुछ प्लानिंग है। जो दोनों तमाम दलों के नेता हैं, एक तरफ जो एनडीए की बात करें तो चिराग पासवान, तो वहीं सम्राट चौधरी, और फिर वहीं अगर महागठबंधन की तरफ जाते हैं तेजस्वी यादव, लालू यादव, जो दोनों नेता हैं विधानसभा चुनाव के लिए पूरी तैयारी कर रहे हैं। तो आपकी पार्टी यहाँ कैसे एग्जिस्ट कर रही है और क्या कुछ प्लानिंग है आपकी अपनी विधानसभा को चुनाव को लेकर?
देखिए, अभी बिहार विधानसभा चुनाव 25 में जो होने जा रहा है, तो आप इसको इस तरह से समझ लीजिए कि आखिर 15 वर्ष नीतीश जी राज कर चुके हैं, फिर 15 वर्ष जो है सो लालू जी पहले राज कर चुके हैं।
जी।
तो अब ये एक दो पंद्रह पंद्रह वर्ष का तीस वर्ष की लंबी अवधि गुजर गई है और जो बच्चा जन्म लिया था वो जवान हो गया।
जी।
और सवाल यहाँ पर एक उठ रहा है कि बिहार कितने दिन तक इन दो नेताओं और इन दो दलों के साथ रहेगा, क्योंकि बिहार की जनता और बिहार के युवा जो है ये देख रहे हैं, महसूस कर रहे हैं और जहाँ तक आकलन है वो आकलन भी कर रहे हैं कि हमको जो है कि कुछ नहीं मिला।
जी। जी।
और सबसे इम्पोर्टेंट है जो युवा वर्ग है, जो युवा शक्ति है, वो वोट बैंक को प्रभावित करती है, सरकार और सत्ता को प्रभावित करती है। इसलिए युवा वर्ग जब तक संतुष्ट नहीं होगा तब तक सत्ता में आना किसी भी दल के लिए नामुमकिन है।
हम्म।
इसलिए मेरा कहना है कि अभी युवा वर्ग दोनों दलों से, दोनों गठबंधन से संतुष्ट नहीं है। इसलिए
अच्छा, आप ये बोल रहे हैं अभी संतुष्ट नहीं है युवा से, युवा लोग।
निश्चित युवा वर्ग दोनों दोनों गठबंधन से संतुष्ट नहीं है। इसका परिणाम आप ये देख रहे हैं लोकसभा में जहां पर कि राम का सहारा लिया गया, हनुमान का सहारा लिया गया, राम मंदिर बनाया गया, उद्घाटन किया गया समय से पहले कि इसका कुछ प्रभाव तो हो, लेकिन अब जो युवा वर्ग है ये इस तरह के की जो बातें हैं उसको उसे आगे निकल चुका है।
हम्म। हम्म।
उसका कहना कि हमारे रोजगार की बात करो, हमारे शिक्षा की बात करो, हमारे स्वास्थ्य की बात करो।
हम्म।
अब ये राम मंदिर, हनुमान मंदिर, इस सब मंदिर के चक्कर में अब युवा वर्ग नहीं जा रहा है।
हम्म।
आप उसका परिणाम, लोकसभा का परिणाम देख लीजिए।
जी।
भारतीय जनता पार्टी को तो और मजबूत होने का चांस अति सवाल था कि 400 पार और वो 240 में आकर अटक गई। तो कहना ये चाह रहे हैं हम कि आप जनता के मूड को समझिए।
हम्म।
तो अब आप ये लोकसभा चुनाव था, अब आप आ जाइए विधानसभा चुनाव।
हम्म।
विधानसभा चुनाव में प्रत्येक राज्य का अपना जब भी चुनाव आएगा तो जनता तो खोजेगी, युवा वर्ग खोजता है कि हमको क्या मिला।
हम्म। हम्म।
ये कितना दिन तक आप राम मंदिर और हनुमान मंदिर और जाति और धर्म के आधार पर बांट करके वोट लीजिएगा।
जी।
अब वो समय चला गया, डिजिटल जमाना आ गया है, युवा वर्ग जो है उच्च शिक्षा पढ़ रहा है और सोशल मीडिया जो है उसको अवेयर कर रहा है।
हम्म।
इसलिए ये मेरा कहना है कि अब जो मुद्दा होगा वो मुद्दा कभी भी राम मंदिर, हनुमान मंदिर और आ, क्या कहते हैं जाति नहीं होगा।
हम्म।
इस बार काम की बात होगी और संकल्प की बात होगी, आश्वासन की बात नहीं होगी। आम जनता पार्टी राष्ट्रीय संघ ने संकल्प लिया है। अभी वर्तमान में देखिए तीस वर्ष से बिहार में शासन कर रहे हैं लालू नीतीश, लेकिन आज भी बिहार की बिहार में बाढ़ की वही त्रासदी है। लोग कितना प्रतिशत हिस्सा बाढ़ में डूबा हुआ है। मेरा ये कहना है कि आखिर जो समस्या है उसको क्यों नहीं समाधान सरकार कर पा रही है। इसका मतलब ये है कि सरकार चाहती है कि समाज जो है वोट बैंक बन के रहे, उसका जो है अगर बहुत उसके लिए शिक्षा कर दिया जाएगा तो उसकी बात तो सुनेगा नहीं। तो शिक्षित लोग तो अपना कैलकुलेट करते हैं, अपनी बात सोचते हैं, अपने ढंग से सोचते हैं। इसलिए जितना समाज मूर्ख रहेगा उतना अच्छा है कि जो कहेंगे वही सुनेगा। तो ये सब विचारधारा का परिणाम अब उभर के ये आ रहा है कि सोशल मीडिया अवेयर कर रहा है, लोग अवेयर हो रहे हैं और लोग जो है सो अपने बुद्धि विवेक से अब वोट करेंगे। अब किसी धारा के आधार पर कि राम मंदिर, हनुमान मंदिर या जाति के आधार पर वोट नहीं करेंगे। इसलिए हम लोग जो चुनाव मैदान में 25 में आ रहे हैं वो हम लोग एक संकल्प के साथ आ रहे हैं कि बिहार को 26 हम लोगों का संकल्प है, उसी 26 संकल्प को लेके आएंगे जो चुनाव के समय हम लोग बताएंगे और उसके आधार पर ही हम लोग को सफलता हो सकता है देर से मिले, लेकिन सफलता निश्चित मिलेगी, ऐसा हमको विश्वास है।
अच्छा, दोनों गठबंधन जो है वो अपने अपनी तैयारियों में मैदान में पहले से हैं, कभी कोई मंथन का दौर जारी है विधानसभा चुनाव को लेकर, तो अब जो है प्रशांत किशोर मैदान में उतरने की बात कर रहे हैं, तो इस इसको आप कैसे देखते हैं? ये टेंशन है आपके लिए या फिर एक चैलेंज की तरह है?
देखिए, प्रशांत किशोर जी अपने अस्तित्व को खड़ा करने का प्रयास कर रहे हैं। राजनीति उन्होंने किया, किसी दल को पहले प्रोफेशनल रूप से वे पैसा लेते थे और किसी दल के लिए काम करते थे, तो उस अनुभव को और उस पैसे को कहीं न कहीं वो अब इस्तेमाल करना चाह रहे हैं अपने जो है कि दस साल हमने नौकरी किया, दस साल हम किसी के लिए काम किए, अब हम दस साल अपने लिए काम करें।
अच्छा। अच्छा। जी।
हालांकि वो जो जहाँ जाते हैं वहाँ बोलते हैं मैं अपने लिए नहीं, मैं चाहता हूँ कि आपके लिए काम करूँ, लेकिन ऐसी बात नहीं है। वो अपने लिए, कोई भी आदमी जब काम करता है तो वो अपने ही लिए काम करता है और समाज का हित उसमें छिपा रहता है। लेकिन यहाँ पर एक बात सबसे स्पष्ट है कि प्रशांत जी जो कर रहे हैं, उस जो समझा रहे हैं लोगों को कि आपको कोई फ़ायदा नहीं हुआ, समाज के जो नेता थे आपको लूट लिए, आपको लूट करके चले गए। लेकिन सवाल यह उठता है कि प्रशांत जी के इन बातों पर भरोसा कैसे करें, क्योंकि वह जो है कि खुल के अपने एजेंडा को नहीं रख रहे हैं कि आप परिवर्तन लाएंगे तो कैसे लाएंगे, इसको ग्राफ साफ कर दीजिए, बताइए कि ऐसे हम नौकरी देंगे, ऐसे हम यहाँ पर रोजगार लाएंगे।
जी।
वो कहते हैं कि हर ब्लॉक में हम बना देंगे फैक्ट्री। अरे भाई कैसे बना दीजिएगा, कुछ बताना तो चाहिए। यही भेग जो उनका प्रवचन है, जो प्रवचन भेग जो बता रहे हैं, वो बातों को भेग रखते हैं, खोलते नहीं है मुट्ठी को। आपको जनता तो कई जगह तो हमने देखा कि उनसे जान जनता सवाल पूछ रही है कि आप ये बताइए कि आप ये कैसे कैसे करेंगे, तो उस पर वो कुछ नहीं बोलते हैं। इसलिए क्योंकि एक बार सरकार में आ जाना, एक बार सत्ता में आ जाना, पाँच साल के लिए आदमी निश्चिंत हो जाता है। तो चाह रहे हैं कि एक बार हम सरकार में आ जाएं, एक बार सत्ता में आ जाएं, उसका पाँच साल देखा जाएगा। इसलिए प्रशांत किशोर जी जिस फार्मूला को लेके मेहनत प्रयास कर रहे हैं, ऐसा नहीं है कि जीरो वो काम नहीं करेगा, वो जीरो पर आउट हो जाएंगे, कुछ ना कुछ तो लाभ होगा ही। लेकिन अभी जनता तब तक उन पर विश्वास नहीं करेगी। हो सकता है थोड़ा बहुत विश्वास करे लोग, नया वर्ग जो है थोड़ा बहुत करे, लेकिन जनता विश्वास नहीं करेगी। जो बिहार की जो बारह चौदह करोड़ जनता है वो विश्वास तब करेगी जब वो अपनी बातों को खुल के रखेंगे। उसके पहले कोई भी उनकी बात पर विश्वास करने वाला नहीं है। उनको खुल के बताना होगा कि उनका ब्लूप्रिंट क्या है, वो कैसे समाज को फ़ायदा देंगे, कैसे युवा वर्ग को नौकरी देंगे, सभी बातों को बताइए। तो वो कह रहे हैं कि एक बार अपने लिए वोट दे करके देखिए, अपने लिए का अपने लिए वोट, तो सब तो अपने ही लिए वोट दिया आज तक, किसी दूसरे के लिए थोड़े दिया है, जिस पर भरोसा हुआ है उसको दिया। इसलिए मेरा कहना है कि प्रशांत किशोर जी जो है अपनी बातों से जो नहीं क्लियर कर रहे हैं उनको तब तक इसका लाभ नहीं मिलेगा। और जनता इतना बेवकूफ़ नहीं है, आप देखिएगा इसका परिणाम 25 के चुनाव में प्रशांत जी किशोर कहाँ रहेंगे ये देखिएगा। अगर वो इन सभी बातों को खोल करके समाज के बीच नहीं रखेंगे तो इसका कोई लाभ नहीं मिलेगा। थोड़ा बहुत तो लाभ मिलता ही है सबको, कोई भी राजनीति में आएगा तो लाभ मिलेगा, लेकिन जित जितनी उन्होंने उपलब्धि कमाई है अन्य दलों को कह के, तो वो सारा उपलब्धि अपना जब समय आएगा तब उनको समझ में आएगा कि होता क्या है दरअसल। इसलिए मेरा ये कहना है कि हम लोग समाज का पहले विश्वास जीत रहे हैं और जीतने के बाद तब हम राजनीतिक मैदान में आ रहे हैं, उसके लिए काम कर रहे हैं। हमको भरोसा है कि समाज निश्चित हम लोग का साथ देगी और हम लोग को जो चुनाव मैदान में उतरेंगे तो हमारे लोग चुनाव जीतेंगे भी और जीतेंगे और हराएंगे भी, ये मेरा दावा है।
अच्छा सर, आप अति पिछड़ा समाज से आते हैं और ये दोनों गठबंधन की जो वोट बैंकिंग होनी है वो अति पिछड़ा समाज से होती है, तो आप कितने संतुष्ट हैं इनसे?
देखिए, अति पिछड़ा वर्ग आज पहले आप जान लीजिए कि जिस समय लालू जी की सरकार थी उस समय जिन निकलने की बात लालू जी कहा करते थे, उस समय अति पिछड़ा वर्ग ही सरकार बनाता था।
हम्म।
आप याद कीजिए, जब जब से अति पिछड़ा वर्ग नीतीश जी के साथ, नीतीश जी ने कहा कि अन्याय हुआ, ये हुआ, तो उनके पर भरोसा करके अति पिछड़ा नीतीश जी के साथ गया तो नीतीश जी सरकार बनाने लगे। इसलिए मेरा कहना है ये वर्ग जो है छत्तीस प्रतिशत अभी सरकारी आंकड़ा निकल के आया है, इसकी आबादी छत्तीस प्रतिशत सरकार ने मोहर लगाया है। तो ये जो वोटर्स हैं, ये वोटर्स जिनके साथ जाते हैं अति पिछड़ा समाज के, उसको ही सरकार, उसकी ही सरकार बनती है। इसलिए ये बात आप समझ लीजिए कि नीतीश जी हों, लालू हों, जिस पर अति पिछड़ा वर्ग भरोसा किया उसकी सरकार रही। इसलिए कि अब जो है अति पिछड़ा वर्ग जिस समाज से हम लोग आते हैं वो आम जनता पार्टी राष्ट्र के साथ हो गया है, हो रहा है। और जैसे जैसे समय बीतेगा अति पिछड़ा वर्ग आम जनता पार्टी राष्ट्र के साथ होगा। क्योंकि मुझे पूरा विश्वास है कि अति पिछड़ा वर्ग का विश्वास जीतने में आम जनता पार्टी जरूर सफल हो। हम जीतेंगे तो छत्तीस प्रतिशत यदि मेरी आबादी हमारे साथ हो जाएगी तो हम समझते हैं कि थोड़ा बहुत और होने से हम लोग तो सत्ता में रहेंगे।
अच्छा सर, एक आखिरी सवाल मैं आपसे करूंगी। राज्यसभा और विधानसभा की जो सीटें हैं वो अति पिछड़ा समाज को नहीं देना, तो वहीं अगर विधान परिषद की एक सीट खाली हुई है तो एमएलसी की अध्यक्षता खत्म होने पे हुई है, तो वो सीट अब किसी और समाज को देने पे क्या कहेंगे?
देखिए, ये विषय है ऐसा कि अभी जो राजद के एक एमएलसी थे
जी।
रामबली चन्द्रवंशी जी, उनका सीट खाली करने की मैं समझ रहा हूँ कि आप बात कर रहे हैं। उस पर JDU ने अपना एक कैंडिडेट दिया भगवान कुशवाहा जी को। तो ये तो पॉलिटिकल पार्टी का अपना एक तरीका है वोट बैंक साधने का, और पॉलिटिकल दल जो उचित समझती है कि जिससे उसको वोट का ज़्यादा प्रतिशत मिलेगा, वो वोट बैंक साधे जाएंगे, उस समाज का वोट को प्रभावित करेंगे, तो उसको वो लोग इस तरह का स्ट्रेटजी बना करके ये काम होता है। तो अब, अब जो है नीतीश जी का भरोसा अति पिछड़ा पर से उठ गया है और वो समझ गए हैं कि अति पिछड़ा समाज को जितना ठगना था उन्होंने ठग लिया। अब देखिए, जो एमएलसी का सीट था अति पिछड़ा का था और आज वहाँ पर नीतीश जी ने दूसरे समाज को दिया। तो इसलिए मेरा कहना है कि उनका भरोसा जब अति पिछड़ा से उठ गया है तो अति पिछड़ा समाज का भी भरोसा उनसे उठ गया है, ये, ये जान लें। इसलिए ये चीज़ जो किए हैं तो इसका खामियाजा आने वाले समय में JDU भुगतेगी, नीतीश जी भुगतेंगे।
अच्छा, आए दिन जो पुल पुलिया टूट रहे हैं, तेरह पुल पंद्रह दिनों में तेरह पुल टूट गए, तो इसको लेकर क्या बोलना है?
देखिए, ये तो पॉलिटिकल जो बात है वो तो सवाल आप कर रहे हैं वो अलग है, लेकिन ये इसके लिए जो सरकार है, सरकार की कई एजेंसियां जो काम कर रही है तो वो जिम्मेवार है। और देखना ये होता है कि यदि इस तरह की घटना होती है तो सरकार का रुख क्या है, सरकार इस पर क्या एक्शन लेती है, किस तरह से काम करती है या लिपापोती का काम करती है। क्योंकि देखिए, आपको बता दें, इस तरह की घटनाएं तभी होती है जब सरकार और माफिया, जो ठेकेदार जो कि गलत ढंग से धन उपार्जन करते हैं, गलत कमज़ोर पुल बनाएंगे तो उसको आर्थिक नुक्स- फायदा होता है, तो उसका संबंध जो है कहीं ना कहीं सरकार से हो जाता है, और सरकार से जब उसका संबंध हो जाता है तो फिर वो काम कमज़ोर होता है। और ये विषय सरकार और माफियाओं के बीच बेहतर संबंध का ये परिणाम है। जब ये संबंध कमज़ोर होगा, जब सरकार माफियाओं को साथ लेके नहीं चलेगी, तो निश्चित आप देखिएगा कि एक भी पुल नहीं गिरेगा, एक भी इस तरह की घटना नहीं होगी।
तो खुद सुना आपने क्या कुछ कह रहे थे विद्यापति चन्द्रवंशी। अब इससे मिलकर तमाम जो भी खबरें लगातार हम आप तक पहुंचा रहे हैं, ऐसी खबरों के लिए बने रहिए Bharat Live के साथ। बहुत बहुत धन्यवाद।
पनोरमा ग्रुप, जो सोचता है वो करता है।
अगर ये वीडियो पसंद आई और वह बिहार के राजनीति और बिहारियत से सरोकार रखेनी तो सब्सक्राइब बटन दबा के चैनल के सब्सक्राइब कर ली। ओजे एगो घंटी बा, ओकरा बटन दबा देला से कुल सटीक और मारक खबर रुआ मुफ्त में मिल जाई। अगर रुआ पत्रकारिता के हमनी के नया प्रयोग में सहयोग कर चाहतानी तो ज्वाइन बटन दबा दी। पेटीएम नंबर नोट कर ली nine three eight six eight one six seven double zero. धन्यवाद।